अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। अ, दोस्तों आज मैं फिर हाजिर हूँ एक नई वीडियो के साथ में। आज की वीडियो मेरे लास्ट एक्सपीरियंस के ऊपर है जो यहाँ पे आ, मैं गोस्तेपे हॉस्पिटल गया था। मैं चाह रहा था कि वो अपना एक्सपीरियंस आपके साथ शेयर करूँ। अगर मैं फ्रैंकली बताऊँ बेसिकली इस वीडियो में मैं आपको Turkey के हेल्थ केयर के बारे में यहाँ की छोटी क्लिनिक्स यहाँ के हॉस्पिटल्स कैसे है उसके बारे में थोड़ी आइडिया दूँगा। फ्रैंकली अल्हम्दुलिल्लाह मुझे डेढ़ दो साल में यहाँ पे ज़्यादा हॉस्पिटल्स हेल्थ केयर का एक्सपोजर ही नहीं हुआ। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ का क्लाइमेट बेहतर है, हवा, पानी, खाना थोड़ा बेहतर है, जिसकी वजह से जनरली आप बीमार नहीं पड़ते या कम बीमार पड़ते हैं। लेकिन उसके बावजूद भी अगर आपको यहाँ पे बेसिक डॉक्टर को दिखाना है या अगर कभी आपको हॉस्पिटल जाने की ज़रूरत पड़ती है तो आपका एक्सपीरियंस कैसा हो सकता है? तो मुझे डेढ़ दो साल के बाद में पहला एक्सपीरियंस मेरा बना, जिसमें हमें हॉस्पिटल जाने की नौबत आई, हॉस्पिटल देखने की नौबत आई। तो मैंने सोचा ये एक्सपीरियंस आपके साथ शेयर करना चाहिए। इससे पहले एक दो बार हुआ कि कुछ छोटे मोटे काम से मुझे लोकल क्लिनिक्स जो होते हैं गवर्नमेंट के, जो हर मोहल्ले में होते हैं, जिसको आप मोहल्ला क्लिनिक टाइप बोल देते हैं, यहाँ पे फैमिली डॉक्टर बोलते हैं, या यहाँ पे आइले सालिक मरकज़ी बोलते हैं आ, मतलब फैमिली हेल्थ सेंटर। तो उसमें मेरा पहले जाना हुआ था आ, लेकिन कोई बहुत ज़्यादा मुझे आ, काम नहीं पड़ा। तो मैंने सोचा अब मैं यहाँ के एक गोस्तेपे हॉस्पिटल में गया था तो आपको मेरा एक्सपीरियंस शेयर करता हूँ। सबसे पहले तो आ, यहाँ पे हेल्थ केयर का सिस्टम कैसा है? अगर आपको बेसिक कुछ सर्दी खांसी बुखार या कुछ प्रॉब्लम है तो आपको आ, किस तरीके से आपका आ, आपको अप्रोच करना चाहिए या कहाँ पे जाना चाहिए? बेसिकली आपको जब यहाँ पे आपकी किमलिक मिल जाती है उस किमलिक के बाद आप जाके नफूस कराते हैं। नफूस से आपका एरिया डिटरमाइन हो जाता है कि आप इस एरिया में रहते हैं। उस ए, हर एरिया के नज़दीक में एक वॉकिंग डिस्टेंस के आसपास में एक सालिक मरकजी होता है आइले सालिक मरकजी हेल्थ क्लिनिक। उस सालिक मरकजी में एक पर्टिकुलर डॉक्टर होता है। आप अपनी किमलिक लेकर के जाके उस पर्टिकुलर डॉक्टर को अपने आप को रजिस्टर करवा सकते हैं। इसके लिए हर एरिया का हर म्यूनसिपैलिटी का एक रजिस्ट्रेशन सेंटर होता है। आप जाकर के वहाँ पे इस डॉक्टर का नाम दे सकते हैं कि मुझे इस डॉक्टर से रजिस्टर करना है। आ, ये बेसिकली प्रोसीजर है। उसके बाद में वो लोग आपको रजिस्टर कर देते हैं। फिर आपको जब भी चाहिए जब आप जा कर के उस डॉक्टर को दिखा सकते हैं। हमारे केस में ये हुआ कि मैं पहली बार मुझे ड्राइविंग लाइसेंस के लिए हेल्थ सर्टिफिकेट चाहिए था। उस टाइम पे मेरा इस हेल्थ क्लिनिक में जाना हुआ तो मैं गया। तो मैं जब उस डॉक्टर को के पास गया तो डॉक्टर ने बोला, आप मुझसे रजिस्टर्ड नहीं हो, आप ये फॉर्म भर दो, ये फॉर्म भर के दो दिन के अंदर आपका रजिस्ट्रेशन हो जाएगा। तो आप पहली बार भी आपके नज़दीक के डॉक्टर के पास जाते हो और आप रजिस्टर्ड नहीं हो तो मेरे एक्सपीरियंस में ये हुआ कि वो डॉक्टर ने मुझसे फॉर्म भरवाया जिसमें एड्रेस, किमलिक नंबर वगैरह लिया उसने और रजिस्टर कर लिया। उसी तरीके से मैंने अपने सारे फैमिली मेंबर्स को भी उस डॉक्टर के साथ में रजिस्टर कर दिया। उस डॉक्टर को रजिस्टर करने का जल्दी जल्दी हमारा रीज़न ये था कि वो डॉक्टर अफ्रीकन ओरिजिन के टर्किश डॉक्टर है जो इंग्लिश बहुत अच्छी बोलते हैं। जनरली मैंने सुना हूँ हर जगह आपको इंग्लिश बोलने वाले डॉक्टर्स नहीं मिलेंगे, लेकिन मेरे केस में अल्हम्दुलिल्लाह जैसे मुझे मिला तो हम लोग ने ये किए कि फ-, आ, उनको रजिस्टर कर लिया। अब हमको छोटा मोटा कुछ भी प्रॉब्लम आता है तो हम उनके पास जा कर के दिखा देते हैं, वो हमको दवाई वगैरह या जो भी है बता देते हैं। अब इसके बाद वाला स्टेज अगर आपको कुछ सिवियर है या कुछ टेस्ट कराना है तो ये डॉक्टर बेसिकली आपको रिकमेंड करेंगे कि आप ये टेस्ट करा लो, ब्लड टेस्ट करा लो। जैसे कि मेरे लड़के की एक बार तबीयत ख़राब थी तो उसके पेट में दर्द हो रहा था, तो डॉक्टर ने बोले ये तो ठीक है लेकिन हम लोग इसका एक बार ब्लड टेस्ट कराते थे। उन्होंने बोला ब्लड टेस्ट कर लो। तो उसी क्लिनिक में सुबह आठ से नौ बजे के दौरान ब्लड सैंपल देना होता है। उन्होंने बोला कल इधर आकर के आप ब्लड दे देना। हम जब भी गए आज तक हम लोगों को कभी इसका कोई चार्ज वगैरह नहीं लिया जाता है। वो डॉक्टर का टाइमिंग है सुबह दस से चार या दस से पाँच, सैटरडे संडे नहीं होते हैं वो। तो इस दौरान में आप कभी भी चले जाओ, हम लोग तो वॉक इन चले जाते, हमको ले लेते। लेकिन एक ऐप है, आप अपने आप को ई दौलत से रजिस्टर करने के बाद ई नबीस करके उससे आप अपने इस फैमिली डॉक्टर का अपॉइंटमेंट लेकर के जाए तो ज़्यादा बेहतर है। आपको एक बार यहाँ पे हर चीज़ आ, मतलब ऐसा है ऐप्स और टेक्नोलॉजी की वजह से आ, हमको पहली बार ये मुश्किल लगेगी, लेकिन आप एक बार यूज़ करना सीख जाए तो बहुत इजी हो जाता है। आप अपॉइंटमेंट लेकर के जा सकते हैं। जब आप अपॉइंटमेंट लेके जाएंगे तो मान लीजिए आप टू थर्टी का अपॉइंटमेंट लिए तो डॉक्टर के कैबिन के बाहर एक स्क्रीन लगी होगी, टू थर्टी को आपका नाम वहां पे और आपका किमलिक नंबर वहां पे फ्लैश कर रहा होगा, आप जा करके डॉक्टर को दिखा सकते हैं। उसके बाद में डॉक्टर को लगेगा कुछ सीवियर है, इनको हॉस्पिटल भेजना है, स्पेशलिस्ट को रिकमेंड करना है, तो वो रिकमेंड कर सकते हैं। इस फैमिली हॉस्पिटल में हम जब भी गए हमको कभी भी कोई चार्ज नहीं लगा। ब्लड टेस्ट भी हमने अपने लड़के का कराया, मेरे लिए भी ड्राइविंग लाइसेंस के लिए ब्लड टेस्ट हुआ, हमको इसका चार्ज नहीं लगा। अब मैं आ जाता हूं इमरजेंसी सर्विसेज के ऊपर। दोस्तों, इससे पहले एक दो बार ऐसा हुआ कि आ, हमारे एक दोस्त है यहाँ पे आ, रहते हैं। वो अपने बच्चे को आ, खेलने के लिए लेके गए थे और वो उनकी फैमिली के दूसरे कोई लोग थे वो बच्चे को देख रहे थे और नमाज़ का टाइम हुआ ये तो नमाज़ को चले गए। जब वापस नमाज़ से आए तो देखे बच्चा भी नहीं है फैमिली भी नहीं है कोई वहाँ पे खड़ा था उन्होंने बोले आपका बच्चा खेलते खेलते गिर गया था। इसको हॉस्पिटल एंबुलेंस आई और हॉस्पिटल लेके गई। तो वो नए आए थे तभी थोड़ा डर गए थे। तो उन्होंने मुझे भी कॉल किया कि पता नहीं एंबुलेंस आई है लेके गई है हम लोग गोस्ते पे हॉस्पिटल जा रहे हैं और आप भी आ जाओ पता नहीं कितना पैसे लेंगे हमारे पास। उनकी किमलिक भी तभी तक नहीं आई थी हमारे पास किमलिक भी नहीं है। तो आ, मैंने बोला ठीक है मैं भी पहुंचता हूँ मैं यूरोपियन साइड पे कहीं लंबा था मुझे तीन एक घंटे का अरसा हो गया वो वहाँ पे पहुँचे। तो आ, वो पहुँचे मैंने ढाई तीन घंटे के बाद में उनको कॉल किया कि क्या हुआ। तो उनका फीडबैक जो है वो मैं बता रहा हूँ। उन्होंने बोला उन्होंने बच्चे का सारा चेकअप किया टेस्ट किया। तीन चार घंटे एंबुलेंस आई उनको लेकर के गई गोस्तेपे हॉस्पिटल में तीन चार घंटे उनको ऑब्जर्वेशन में रखा। फिर उन्होंने चेक किया उसको थोड़ी ब्लीडिंग वगैरह थी होगी या कुछ थोड़ा लगा होगा। आ, उसको चेक वगैरह किया। जब उन्होंने देखा कि इसको कोई मेजर मतलब ऐसा है कि टेस्ट वगैरह किए कोई मेजर प्रॉब्लम या फ्रैक्चर वगैरह कुछ नहीं है तो उसकी जो भी ड्रेसिंग वगैरह थी वो कर करके उन्होंने उसको उसकी किमलिक भी नहीं थी विदाउट एनी चार्ज ठीक है? वो बड़ा डर गए थे मुझे बोले आप भी आ जाओ पता नहीं कि इतना पैसे बोलेंगे क्या बोलेंगे हमारा तो इंश्योरेंस भी नहीं है अभी किमलिक भी नहीं है। विदाउट एनी चार्ज उनको ऑब्जर्वेशन में रख के सारी चीजें कर करा के तीन चार घंटे बाद उनको फ्री में छोड़ दिया। ये रही यहाँ का इमरजेंसी का एक्सपीरियंस। अल्हम्दुलिल्लाह मतलब ऐसा है कि बहुत ही आ, अच्छा एक्सपीरियंस था। वो बहुत दुआ भी दे रहे थे कि यार आ, बहुत अच्छे से ट्रीट किया उन्होंने और छोड़ा। एक मेरे लोकल टर्किश दोस्त का से मैं इसी हेल्थ केयर के मुद्दे पे बात कर रहा था कि यहाँ पर Healthcare System कैसा है आप लोग तो वो बोल रहे थे एक बार मैं अपनी मम्मी डैडी को लेकर के एक स्पेशलिस्ट को एमडी को दिखाने के लिए मेरा अपॉइंटमेंट था ढाई बजे। तो for X Y Z reason हम लोगों को साढ़े तीन बजे तक रुकना पड़ गया। डॉक्टर नहीं आया था तो हमको एक घंटा रुकना पड़ा डिले हुआ। उन्होंने बोले मैंने घर पे आके अंकारा मेल लिखा। आ, उन्होंने बोले आपको कहीं पे भी Turkey में कोई भी प्रॉब्लम होगी तो यहाँ पे अंकारा सीधा आ, आपको मेल करने के लिए इनको पता है लोकल लोगों को कि यहाँ यहाँ वो आप उस कंप्लेन को कहीं पे भी डाल सकते हो और अंकारा से वो एड्रेस होती है। उन्होंने बोला कि मैंने लिखा कि ऐसा ऐसा मेरा डॉक्टर का इतने बजे का अपॉइंटमेंट था लेकिन डॉक्टर एक घंटे बाद आए हमको और मेरी एजेड मम्मी डैडी को एक घंटा रुकना पड़ा।
बोले, ये मेरा मैसेज डालना था कि अगले दिन मुझे वहाँ से मेल आया कि we will investigate this and we will ask for a clarification from the doctor कि वाई ही वॉज़ लेट उन्होंने बोले कि डॉक्टर को पूछा गया, डॉक्टर ने को राइटिंग में मांगा गया, डॉक्टर ने राइटिंग में ये लिख के भेजा कि उस दिन इमरजेंसी वार्ड में कुछ अर्जेंट काम आने की वजह से मेरे को आने में लेट हो गई और मेरे को वहाँ से निकल के आने में लेट हो गई, इसकी वजह से मैं आ, लेट हुआ। मैं आ, मतलब ऐसा है कि इसके लिए इंश्योर करूँगा कि अगली बार से ऐसे में जो लोग अपॉइंटमेंट के लिए वेट कर रहे हो या जो वेट हो उनको मैं सही तरीके से एड्रेस कर लूँ कि उनको पता चले कि उनको कितना वेट करना पड़ेगा and I am sorry for this. फिर डॉक्टर का ये लेटर उन्होंने मेरे इस दोस्त को भेजा और उनको पूछा कि क्या आपको इसको फर्दर इन्वेस्टिगेट करवाना है। डॉक्टर का बोलना ये है कि क्या आप चाहते हैं कि इसके ऊपर एक इन्वेस्टिगेशन हो कि सही में डॉक्टर इमरजेंसी में थे, कितने बजे निकले, क्या नहीं निकले। मेरे दोस्त का बोलना था, उन्होंने कम से कम चार से पांच बार फोन किया मुझे। उन्होंने बोला कि मैं खाली इन्फॉर्म करना चाहता था। उन्होंने चार से पांच बार बोला, उन्होंने बोला नहीं मुझे ये आगे इन्वेस्टिगेट नहीं करना है। लेकिन एक आदमी बाहर अगर वेट कर रहा है उसके लिए डॉक्टर अगर लेट आता है तो डॉक्टर को भी आंसर करना है कि कितनी देर। मैंने मैं आ, हमने देखा है कि हमारे यहाँ जनरली जब हम कोई बहुत बड़े डॉक्टर को मिलने जा रहे हो तो ये तो पता नहीं उसके पास क्यू कितनी होगी और आ, कितने घंटे बाद आपका नंबर आएगा कभी कभी। तो उस हिसाब से मैं देख रहा हूँ कि हर आदमी के को उस बाहर डॉक्टर के पास कितना वेट करेगा। हमने यहाँ पे देखा कि आप अपॉइंटमेंट सिस्टम से जाते हैं, फॉर एग्जांपल मेरे केस में, अब हम लोग जब गए थे, मैं मेरे फादर को दिखाने लेके गया था, टू थर्टी का हमारा अपॉइंटमेंट था। टू थर्टी को स्क्रीन पे फ्लैश कर रहा था कि आप अगले बंदे हो जाने के लिए। दो तीन मिनट पहले ही इससे पहले वाला निकला, स्क्रीन पे फ्लैश करने लगा कि अब आपका नंबर है, आप अंदर जाइए। पंद्रह पंद्रह मिनट का वो स्लॉट देते हैं आ, हर पेशेंट के बीच में, और उससे पहले ही डॉक्टर निकल जाता है, आपको वेट करने की भी ज्यादा जरूरत नहीं है। दोस्तों मेरा ये एक्सपीरियंस, मैं हम लोग यहाँ पे गोस्तेपे में प्रोफेसर डॉक्टर सुलेमान सुलेमान यालजिन शहीर हस्ताने है। ये यहाँ का बहुत बड़ा हॉस्पिटल है। यहाँ पे आपको कार्डियोलॉजिस्ट या अगर किसी भी डॉक्टर को दिखाना है तो आप ऐप से पहले अपॉइंटमेंट ले सकते हैं। आपको अपॉइंटमेंट मिल जाएगा कि ट्यूसडे को इतने बजे का आपको अपॉइंटमेंट मिला है, आपको उस टाइम से थोड़ा पहले वहाँ पे पहुँच जाना होता है। मेरी वाइफ ने घर से ही कोई ऐप के थ्रू अपॉइंटमेंट ली थी।
हमारे को टू थर्टी का ट्यूसडे का अपॉइंटमेंट मिल गया, हम लोग थोड़े जल्दी पहुँच गए। जब मैं वहाँ पहुँचा दोस्तों फ्रैंकली मैंने इस हॉस्पिटल के पिक्चर्स भी लिया हूँ, आप लोगों के साथ शेयर भी करूँगा। बड़े से बड़े जो प्राइवेट हॉस्पिटल्स होते हैं, ठीक है, उसकी लुक एंड फील, उसका इंटीरियर, उसकी साफ सफाई, उसका मैनेजमेंट, जो हम मैंने आज तक अच्छे से अच्छा जो प्राइवेट हॉस्पिटल देखा रहूँगा उसमें और इस गवर्नमेंट हॉस्पिटल में जो प्रोफेसर डॉक्टर सुलेमान सुलेमान यालजिन शहीर हस्ताने है, मेरे को कोई एक रुपए का भी फर्क नहीं लगा। मैंने आज तक इससे अच्छा प्राइवेट हॉस्पिटल भी नहीं देखा हो। बहुत ही बेहतरीन, बहुत ही वेल मैनेज्ड, बहुत ही साफ सुथरा हॉस्पिटल था वो दोस्तों। हमने अपॉइंटमेंट लिया, वहां गए दोस्तों। जब एंटर किया, वो एक्चुअली हॉस्पिटल नहीं बोल सकते, वो एक शहर है। इतना क्राउड, इतना पब्लिक, इतना अलग अलग डिपार्टमेंट, मैंने तो सोचा कि मुझे आधा घंटा खाली मुझे कहाँ जाना है वो ढूंढने में चल लग जाएगा। जैसे हमने गेट से एंटर किया तो बहुत बड़ा उन्होंने एक इंफॉर्मेशन सेंटर बनाया हुआ है। खाली किसको कहाँ जाना है वो पूछने के लिए इन लोगों ने पांच लोग बिठाए हुए हैं कि आप ये पूछे कि मेरा ये अपॉइंटमेंट है, मेरे को कहाँ जाना है। हम लोग ने गए, हमारा अपॉइंटमेंट दिखाया, उन्होंने बोले सेकेंड फ्लोर पे लेफ्ट साइड में। तो सेकेंड फ्लोर पे लेफ्ट साइड पे जो रूम नंबर हमारे अपॉइंटमेंट पे फ्लैश कर रहा था वो दिखा रहा था, हम लोग वो रूम नंबर देख के गए। वहाँ पे बाहर रजिस्ट्रेशन का काउंटर था, मैंने उनको मेरा अपॉइंटमेंट दिखाया। उन्होंने बोले आप थोड़ी देर में नीचे जाके कैशियर है उसको पैसे जमा कर दो। एक कार्डियोलॉजिस्ट को दिखाने के लिए मुझे 104 लीरा, तकरीबन 600 रुपये की फीस, एक सौ चार लीरा के आसपास उन्होंने मेरे से चार्ज किया। मैंने नीचे भर के आया और फ़ौरन टू थर्टी को हमारा नंबर आया, हम लोग अंदर गए। वो डॉक्टर अल्हम्दुलिल्लाह, मैं एक्सपेक्ट नहीं कर रहा था, अरबिक बात करते थे, इंग्लिश बात करते थे और ऑब्वियसली टर्किश भी बात करते थे, ठीक है। तो ये सारी लैंग्वेज में बहुत अच्छे से उन्होंने मेरे फादर को बेसिकली हम सिर्फ चाह रहे थे कि उनको एक रूटीन चेकअप कराना था कार्डियोलॉजिस्ट से, क्योंकि हम एक डेढ़ साल हो गया इंडिया से आए थे तो हमने आ, नहीं चेक कराया था, तो हम खाली चेक करना चाह रहे थे ये दवाएं जो वो ले रहे हर चीज़। तो उन्होंने बोले सारी चीज़ें उन्होंने चेक किया रूटीन, उन्होंने बोले काम कीजिए आप कार्डियोग्राफी भी कर लीजिए। फिर हमको रेफ़र किया, हमने बाजू में से गए, पाँच मिनट में कार्डियोग्राफी किए, उसकी रिपोर्ट डॉक्टर को लाके दिखाए। ये हम लोगों का एक्सपीरियंस था। एक जगह भी मुझे पूरे हॉस्पिटल में कहीं गंदगी देखने नहीं मिली। दोस्तों ओवरऑल ये मेरा पूरा एक्सपीरियंस था। आ, हम लोग उसके बाद में आ, पूरा हॉस्पिटल एक राउंड मारे कि मतलब ऐसा है कि कैसा फैसिलिटीज़ है, सारी चीज़ें मैंने कुछ पिक्चर्स लिया हूँ उस हॉस्पिटल के, वो आपके साथ शेयर करूँगा। और ये मेरा पहला हॉस्पिटल का एक्सपीरियंस था। आ, अल्लाह करे कि हम में से किसी को भी हॉस्पिटल जाने की जनरली नौबत ना आए तो बेहतर है। लेकिन अगर मैं चाहता था कि आपको ये एक्सपीरियंस शेयर करूँ कि Turkey का हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर कैसा है। अब दोस्तों एक छोटा सा मैं चाह रहा था ये नए TRC के रूल्स वगैरह को लेके जो कानूनों में चेंजेस हुए उसके बारे में दो चार अपडेट्स थे वो आपको दे दूं। एक तो पहले बीच में बात आ रही थी कि छः महीने के लिए ही मिलेगा, या उस मेरे पहली वीडियो में भी मैंने बताया था कि अभी तक इसके ऊपर कुछ कंफर्म नहीं है, जब थोड़े केसेस के एप्लीकेशन होंगे तो बेहतर पता चलेगा। आ, एक चीज़ कंफर्म है कि ये लोग दो साल की एप्लीकेशंस ले रहे हैं, लोगों को दे रहे हैं या नहीं दे रहे ये थोड़े दिन में पता चलेंगे। लेकिन फैमिलीज वगैरह को ये कंसिडर कर रहे हैं, लेकिन हर किसी को पहले की तरह टू इयर्स तो फॉर श्योर रेंटल एग्रीमेंट पे नहीं मिल रहे हैं, ये न्यूज़ कंफर्म है। पहले ये होता था कि रेंटल एग्रीमेंट पे रिन्यूअल भी हो जाते थे, आखिरी कुछ केसेस जो हमने सुने हैं। अब रिन्यूअल तो मोस्ट प्रॉब्ली नहीं हो रहे हैं या बहुत कम हो रहे हैं। स्पेशली बैचलर्स है, अकेले लड़के हैं, फैमिली यहाँ नहीं है, तो तो रिन्यूअल रेंटल एग्रीमेंट पे मोस्टली नहीं हो रहे और नहीं होंगे मोस्ट प्रॉब्ली। फैमिली है, आपका यहाँ पे रीजन बनता है तो शायद वो आपको कंसिडर करे, लेकिन मैंने अभी तक कोई भी इस दिन में रेंटल कॉन्ट्रैक्ट पे रिन्यूअल नहीं सुना हूं। आ, अब एक प्रोसेस नया चालू हुआ है कि जो फर्स्ट टाइम एप्लीकेशन कर रहे हैं, जब वो अपनी फाइल लेके जा रहे हैं तो ये किसी किसी को सिलेक्ट करते हैं, स्पेशली जो लड़के हैं, बैचलर्स है, अकेले हैं, और उनको एक फॉर्म देते हैं भरने के लिए। वो फॉर्म बेसिकली ये है कि आप Turkey क्यों आए हैं, कितना टाइम रुकना चाहते हैं, आपका सोर्स ऑफ इनकम क्या है, आप कहाँ काम करते हैं, ये सारी चीज़ें देखते हैं। ये हर किसी को नहीं दे रहे, उसमें आपकी इनकम सेटअप, इनकम क्या है, कितनी है, कहाँ से है, और फिर उन्हीं लोगों को ये इनकम प्रूफ वगैरह भी मांगते हैं। फ्रैंकली ये नई न्यूज़ आने के बाद से बहुत ज़्यादा लोग अप्लाई कर नहीं रहे और आ नहीं रहे TRC के लिए। जो आ रहे हैं वो ज़्यादातर प्रॉपर्टी लेकर के ही अप्लाई कर रहे हैं, इसके लिए इसके ऊपर बहुत ज़्यादा फीडबैक मिल नहीं रहा। आ, लेकिन थोड़े दिन में हम आपको उसकी भी अपडेट्स दे देंगे। आ, नफूस के अंदर एक कानून में चेंजेस आए। पहले नफूस हर बलदिया में हो जाती थी आपकी किमलिक। नफूस मतलब एड्रेस रजिस्ट्रेशन होता है। जब आपकी किमलिक आ जाती है तो आपको अपने लाइट बिल के साथ में जाना होता है। आपकी बलदिया में पहले जाते थे हम लोग, जैसे मैं मालतेपे में रहता हूँ तो मैं मालतेपे के बलदिया में जाता था और वहां पे इन लोग हमारी फैमिली का एड्रेस रजिस्ट्रेशन करते थे कि साद और इसकी फैमिली इस घर में रहती है, तो उस हिसाब से आपके बच्चों को स्कूल उस एरिया की अलॉट होती थी, आपको हेल्थ मोहल्ला क्लिनिक आपको उस हिसाब से अलॉट होता था। तो इस काम से के लिए नफूस होता है। अब ये नफूस के अंदर इन्होंने चेंजेस लाया, अब ये बलदिया में नहीं, अब इसको आपको फाती में गोच इदारेसी में जाके कराना है। आपको अपना पासपोर्ट, किमलिक और आपका लाइट बिल और आप रेंट कॉन्ट्रैक्ट वगैरह भी साथ में लेके जा सकते हैं या टापू भी लेके जा सकते हैं और जाकर के आपको फाती में कराना है। अगर आपको कोविड के मामले में भी Turkey का मैनेजमेंट बताऊं तो कोविड के दौरान भी आ, अब Turkey की खुद की Covid Vaccine भी है और इसके बावजूद जब ये बाहर से भी वैक्सीन मंगा करके जैब्स दे रहे थे, हम लोगों को जो जो लोग रेसिडेंस परमिट पे है उनको वैक्सीन का भी इन्होंने कोई चार्ज नहीं किया है और एब्सोल्युटली वैक्सीन्स वगैरह हमको फ्री मिली है। और इनफैक्ट जो हमारा लोकल हेल्थ सालिक हेल्थ मरकज़ी है, वहाँ से हम जब रजिस्टर कर देते कि हमको वैक्सीन लेना है तो कॉल आता है कि आप कितने बजे आ सकते हैं, कल दो से चार के बीच में अवेलेबिलिटी है, वैक्सीन्स है, आप आ जाइए। तो हम लोगों को यहाँ पे एब्सोल्युटली हम लोग या कोई भी टर्किश सिटीज़न भी है उनके लिए भी वैक्सीन्स फ्री है और रेसिडेंस परमिट पे भी वैक्सीन्स फ्री मिली है। तो ये बहुत ही बड़ी बात है। तो दोस्तों ये थी आ, कुछ अपडेटेड खबर Turkey के हवाले से। आपको अगर और भी कुछ जानना हो तो आप कमेंट्स में लिख सकते हैं। आज के लिए इतना ही। जज़ाकल्लाह खैर। अस्सलाम वालेकुम।